एक जंगल में एक हिरनी रहा करती थी उसका एक बेटा था वह बहुत शरारती था वह दिन भर खेलने में मगन रहता था और उसे कुछ भी सिखाओ वो नहीं सीखता था इस बात से परिशान होकर हिरनी अपने बेटे को अपने बुद्धिमान भाई के पास लेकर गई और उससे बोली भाई करपया मेरे बेटे को भी अपनी जान बचाने की कुछ तरकीबे सिखा दो ताकि वह कभी संकट में फसे तो अपनी जान बचा सके हिरनी का भाई मान गया और वह उसे तरह तरह की जान बचाने की तरकीवे सिखाने लगा लेकिन छोटा हिरन बहुत शैतान था और उसका मन सिर्फ खेलने में ही लगा रहता था जल्दी ही वह कक्षा से गायब रहने लगा और उसने बचाप की कोई भी तरकीव नहीं सीखी एक दिन खेलते खेलते वह जंगल के एक छोर पर पहुँच गया वहां घूम रहे कुछ शिकारियों ने उसकी और देखा उसे देखते ही उन्होंने अपना तीर निकाला और निशाना साथ कर छोड़ दिया वह तीर जाकर सीधे छोटे हिरन को लगा और वह वहीं तडब तडब कर मर गया जब उसकी मा को यह पता चला तो वह बहुत रोई उसका भाई उसके बास गया और उससे बोला मुझे दुख है कि तुम्हारे बेटे की मृत्यू हो गई मैंने उसे सिखाने की बहुत कोशिश की थी लेकिन वह कुछ सीखना ही नहीं चाहता था अगर कोई विद्यारती सीखना ही नहीं चाहे तो शिक्षक उसे नहीं सिखा सकता